सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो मैं गौरव आपका बहुत स्वागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफ एश पिसोड में और लेके आए हम आपके लिए बहुती कमाल की टेक्निक्निक्निक्निक्नूज तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको देज़े तो मैं चोटा सा एक अपडेट कि मैंने एक छोटा सा कॉलाइब वीडियो बनाया था यूट्यूब पे अपने बाकी दोस्तों के साथ में जो कि मैंने पोस्ट किया अपने दूसरे चैनल गौरव च जी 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 तो आप चिंता मत करो मैं जैसी मेरे पास में पहुंच जाएंगी उनको आगे जलके बहुत जल्दी काम में ले लूँगा उसकी टेंशन नहीं है जो आपने रिकॉर्ड किया बिल्कुली वेस्ट नहीं जाएगा और आपके लिए ये एक एक एक्स्ट्रा सर्प् है वो निकल के आता है जी ओ फोन के बारे में और यहां पर दोस्तों आज हो गया है खुशी का दिन डबल धमाका विकॉस दोस्तों आज से जो फोन की टेस्टिंग वह स्टार्ट हो गया यह फोन पहुंच रहा है जी एम्प्लोई के हाथों में अभी यह आगे नॉर्मल कस् के हाथ में हम देखते हैं और क्या आप जी ओ फोन लेने वाले हैं मुझे बताईगा जरूर नीचे कॉमेंट्स में तो अगले अपडेट निकल के आता है वो है भाई गेम आफ थ्रोन सीजन 7 एपिसोड 4 के बारे में और यहां पर दोस्तों जिसने इसको किया था लीक उनको अपडेट निकल के आता है वो है नोकिया 5 की सेल को लेके तो यहां पर दोस्तों यह फोन वेकर आपको खरीदना है तो आप लेसकते हैं अपने ऑफ-लाइन मार्केट से लेकिन दिक्कत क्या है कि इंडिया में दुस्तों सिर्फ 10 शहर ऐसे हैं जहां पर यह नोकिया 5 मिल रह है यार नोकिया 6 देखते हैं तेस तरिकों कितने स्टॉक्स जो है नोकिया क्लियर करता है उसके अलावा मतलब यू तरसा-तरसा के तरपा-तरपा के चिंदी-चिंदी जो है वो अपने आइटम दे रहे हैं इतने शहरों में यह वह अरे यार कब से फोन लॉंच किया हुआ है च्छे महीने से उपर हो गए है अब तो कम से कम खुले आम करें दे दो आप दोस्तों क्या फीडबैक रखते हो नोकिया 3, नोकिया 5, नोकिया 6 के बारे में और नोकिया 3, 3, 1,0 के बारे में मुझे बताएगा जरूर नीचे कॉमेंट्स में दोस्तों अगला अपडेट निक करें कैसे पेपर कटिंग वाला डिजाइन था जिसको गूगल ने बाद में कनवर्ट के डिसल फॉर्माट में और इसके अलावा दोस्तों यहां पर गूगल पोस्त जो है वो भी टेस्ट किया गया अगर आप जाके देखेंगे इस गूगल पर क्लिक करेंगे इस आपके गुरू जी तो भी आपको मेरी पोस्त देखने को मिल जाएंगी दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है गलेक्सी नोट 8 को लेके और यहां पर दोस्तों सैमसंग ने टीजर वीडियो को लाँच किया है जहां पर मालूम चलता है कि फोन जो हैस के साथ में आएग अपके लिए प्यार का एक तौफा लेकिन दोस्तों देखते हैं कि वो क्या हो सकता है और क्या पता होगा भी या नहीं और उसके अलावा दोस्तों यहां पे रिपोर्ट एक और कहती है कि नोट 8 आया है लीगों के एक और बेंचमार्क में जहां पर मालूम चलता है कि फोन म होगी एक बर वापिस है कन्फर्म हो चुका है करीब 6 GB की रैम दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है भाई रिलाइंस जियो की तरफ से और यहां दोस्तों अगर आप पे टियम पे जाके रिचार्ज करते हैं रिलाइंस जियो का 300 रुपे से कोई उपर का तो पाद में कैश बैक जो मिल जाएगा अपने पे टियम वालेट में और यह दोस्तों कोड है वो है जियो पे टियम लेकिन अभी यह 300 रिचार्ज मतलब आपने भी कौन सा रिचार्ज करवा रख है करेंट क्या प्लान चल रहा है मुझे सिर्फ इतना बताओ दोस्तों नीचे क कब आएगा और नहीं भी आए तो भी चलो ठीक है वरना आने के बाद भी वो ही था लटकाना था फ्लैसल करने तो कौन सा वन प्लस की तरह खुला बेशना था लेकिन यहां पर दोस्तों अगर आपको पसंद नहीं यह सिल्वर विलवर तो जाके खरीद सकते हो बाकी कहां ख के साथ में कुछ सैमसंग अपनी स्मार्टवाश तो लाँच करने ही वाला है अब वो गियर S4 हो सकता है उसका दोस्तों गियर 2 प्रो हो सकता है देखते हैं कि exactly सैमसंग क्या क्या बंदल साथ में लाँच करता है नोट 8 के दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है भाई यहां पर गूगल और एपल के बीच होने वाली एक डील को लेके जहां दोस्तों मालू में चलता है कि गूगल ने शायद एपल को पे किये हैं तीन बिलियन डॉलर्स कि वो दोस्तों बना रह सके iOS का डिफॉल्ट सर्च इंजन मतलब यह तो clear blackmailing हो गई है भाई अभी iOS क्योंकि Apple का है तो भाई Apple की जो मर्जी है वोई possible होगा तो यहां पे Google ने इतनी बड़ी amount पे करी है iOS में अपने default सर्च इंजन बने रहने के लिए Apple को तो आपको दोस्तों इसका बारे में क्या सोचना है क्या समझना है वो जो बताएगा जरूर नीचे comments में दोस्तों अगल लेकिन दोस्तों कुछ जिगह पे laws वोगरे clear ने और in fact दिकत क्या होती है कि drones बहुत ही छोटे होते हैं तो इनको पकड़ पाना कई बहुत ही मुश्रूर दोस्तों इवन रडार्स वोगरे कलिवे तो यहां पे दोस्तों हुआ क्या कि Britain की जो सबसे बड़ी वार्शिप है उ दोस्तों दोस्तों डोन की डिए पर कुछ और होता मतलब अगर किसी के रादे नेक नहीं होते तो खत्रा दोस्तों possible था यहां अगे जलके वहिया डरोन सो वारे ले खत्रा होने है खिलोना तो हैं हैं देखते भी डिए क्या होता है हिसी culture में यहां दोस्तों अगला episode निकल क बाइट्स पर सेकिंड और यहां पर दोस्तों कामल लिया गया है USB 3.1 Gen 2 को तो मैं इसको शायद दोस्तों बहुत जल्दी परचेस कर सकता हूँ विकास मुझे चाहिए एक external portable drive और यह काफी तेज है तो काफी अच्छी बात है आप फिलाल कौन सा hard drive यूज करते दोस्तों मुझे बताएगा क्योंकि इसकी तो cost बहुत ज़्यादा यार आप अपर compare करेंगे normal के साथ में जो होती है आपके mechanical drives दोस्तों यह कम से कम उनसे 8 हुना महेंगी निकल के आएगी जहांपे दोस्तों 800 डॉलर जो है वो प्राइस है 2 TBK SSD की मतलब करीब 50,000 रुपे से उपर तो आप दोस्तों इसके बारे में क्या सोचते हैं आप कौन से drive यूज करते हैं मुझे बताना जरूर नीचे कमेंट्स में दोस्तों अगला update निकल के आता है वो है भाई एक ऐसी dock के बारे में जो दोस्तों आप पने phone का तो अगर attach करते हैं इसकी price अकरी 550 डॉलर तो उसके बाद में आप बहुत सारे tests जो की हैं दोस्तों medical field के वो directly अपने phone के तो दोस्तों कर पाएंगे instantly almost जहांपे दोस्तों आप blood को analyze कर सकते हैं वो है true caller को लेके और यहाँ पर दोस्तों आप पैसे के लिए request भेज सकते हैं अपने true caller contacts के बीच में अगर दोस्तों वो इनसान सामने जिसको आपने भीज़े request वो करता है approved तो आपको मिल जाएंगे दोस्तों पैसे directly UPI की तरफ से तो यह एक interesting चीज़ा अलग यह पिछले काफी टाइम से है UPI true caller में लेकिन अब इनसान इंडिविजुल जो है वो पैसे के लिए request raise कर सकते हैं कि भाई हमको पैसा दो तो अगर आपके दोस्त है दोस्तों जिन से आपने पैसा जो है वो देना है कि लेना है